नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पुणे पोर्श केस में जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड ने नाबालिग आरोपी की ऑब्जर्वेशन होम रिमांड बढ़ा दी है। वो बारह जून तक ऑब्जर्वेशन होम में ही रहेगा। पुलिस ने बोर्ड से नाबालिग की रिमांड चौदह दिन बढ़ाने की मांग की थी, लेकिन बोर्ड ने सात दिन ही बढ़ाई। उधर बुधवार को फोरेंसिक रिपोर्ट भी आई है, जिसमें पुष्टि हो गई है कि आरोपी का ब्लड सैंपल उसकी मां से ही बदला गया था। पुलिस ने कोर्ट में बताया कि नाबालिग के नशे में होने की बात छिपाने के लिए मां ने पिता की मौजूदगी में अपना ब्लड दिया था। ब्लड सैंपल बदलने के आरोप में जिला कोर्ट में मां शिवानी अग्रवाल और पिता विशाल अग्रवाल को दस जून तक पुलिस कस्टडी में भेजा है। वहीं सैंपल बदलने वाले डॉक्टर अजय तावरे और डॉक्टर श्रीहरि हेलनोर को सात जून तक पुलिस कस्टडी में भेजा गया है। पुलिस ने राज्य सरकार से मामले की सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में कराने की मांग की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसी महीने के अंत तक पुलिस सभी आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट भी दायर करेगी। पुणे के कल्याणी नगर इलाके में अठारह से उन्नीस मई की रात सत्रह साल आठ महीने के नाबालिग लड़के ने I T sector में काम करने वाले बाइक सवार युवक युवती को टक्कर मारी थी, जिसमें दोनों की मौत हो गई। घटना के समय आरोपी नशे में था। वो दो सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कार चला रहा था। जान गंवाने वाले युवक युवती के परिवार वालों से पुणे पुलिस ने कल मुलाकात।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।